ओके, तो ये आठ बजे के आठ मिनट वाला एपिसोड नहीं है, ये ऐसे ही संडे स्पेशल इसको रखते हैं। ये मेरी एक पर्सनल प्रॉब्लम जो मैंने फेस की, उसका क्या सॉल्यूशन मैंने निकाला और आप भी वो फॉलो करके बहुत ही आराम से, मुश्किल से मुश्किल आपको पाँच से छः मिनट देने हैं और आपका ये जो प्रॉब्लम है ये सॉल्व हो जाएगा। तो बात करते हैं कि प्रॉब्लम क्या थी, सॉल्यूशन कैसे निकला और एक्स्ट्रा क्या चीज़ों का आप ध्यान रख सकते हो। सबसे पहली बात कि ये IDFC credit card से रिलेटेड है, लेकिन अगर आप इन जनरल जाओगे तो मैक्सिमम बैंक्स क्रेडिट कार्ड के लिए यही वाला रूल जो है वो फॉलो होगा, यही प्रोसेस फॉलो होगा। क्लियर हो गई बात? दूसरी चीज़ कि इस प्रोसेस में आपको direct customer care calling option का डिस्कशन किया जाएगा, लेकिन आप ईमेल सेफ रहने के लिए आप ईमेल भी डाल सकते हो अपने बैंक को। क्यों डालना है वो शॉर्ट में मैं आपको बताता हूँ। बहुत सारे कार्ड्स ऐसे होते हैं जिनका एक एनुअल फ़ी होता है, ठीक है। एनुअल फ़ी मान लो एक खास डेट को लगने वाला है, मान लो के चलते हैं आज के हिसाब में कि थर्ड दिसंबर को आपका एनुअल फ़ी अप्लाई होगा। क्लियर है? आप फर्स्ट दिसंबर को अगर क्लोजर रिक्वेस्ट डालोगे और 48 आवर्स में बैंक को क्रेडिट कार्ड क्लोज करना होता है, तो ऐसा हो सकता है कि बैंक वाले अगर बहुत बदमाश हुए तो वो आपका एनुअल फ़ी थर्ड को चार्ज कर लेंगे। उसके बाद वो आपको एक रिवर्ट ईमेल भेजेंगे कि आपका पेंडिंग ड्यूज़ बाकी है, आपका एनुअल फ़ी लग चुका है, आप इसको या क्लियर करो, और फिर आपका कार्ड क्लोजर रिक्वेस्ट जो है वो प्रोसेस किया जाएगा। ठीक है। दूसरी चीज़, अगर आपकी फ़ी कट गई और आप उसके पीछे पड़े रहे, आरबीआई ओम्बड्समैन में कंप्लेन वगैरह की, तो तो आपके पैसे शायद वापस भी मिलें, कार्ड क्लोज भी हो, लेकिन वो एक टीडियस प्रोसेस है क्योंकि आरबीआई ओम्बड्समैन की मेरे पास अभी शायद एक मैसेज भी पड़ा हुआ है, मैं आपको शो करूँगा। उसमें लिखा हुआ है कि पहले आपको आपके बैंक से ही कंप्लेन करना है। अगर बैंक ने थर्टी डेज़ में उसका सॉल्यूशन नहीं दिया तो आरबीआई ओम्बड्समैन में कंप्लेन करो, ये एक फेवरेबल प्रोसीजर है। अगर आपने बैंक में बिना कंप्लेन किए आरबीआई ओम्बड्समैन को कंप्लेन की तो वो प्रूफ मांगते हैं, ठीक है, कि बताओ भाई बैंक के साथ क्या आपने बात करने की कोशिश की। अगर वो फर्स्ट पार्टी है जिसके साथ आपका इशू है तो क्या आपने उसके साथ बात करने की कोशिश की? अगर आपने उनके साथ बात करने की कोशिश नहीं की होगी तो आरबीआई ओम्बड्समैन भी आपको यही बोल के लौटा देगा कि जाओ पहले बैंक से क्लियर करो अपना, हो सकता है बैंक आपको सॉल्यूशन दे दे। तो ये एक इशू है जो आपको ध्यान रखना है। ईमेल इसलिए प्रूफ के लिए ज़रूरी है, आपके पास एक स्क्रीनशॉट होना चाहिए, डेट होना चाहिए, ये सब। हाँ, अगर आप कॉल रिकॉर्डिंग भी करते हो तो शायद उनके वेबसाइट पे कॉल रिकॉर्डिंग भी अपलोड करने का ऑप्शन है, ठीक है। चलो, ईमेल भी करने से क्या होता है, ये तो आपको क्लियर हो गया कि प्रूफ के लिए ज़रूरी है। अब आ जाते हैं कि कार्ड क्लोजर जो मैंने डिसीजन लिया वो क्यों लिया। देखो, IDFC credit card के रेंज अगर आपको याद होंगे, खासकर दो साल पहले तक वो सिर्फ फ्री कार्ड लॉन्च करते थे और उन्होंने रूपे कार्ड के लिए जो स्कैन एंड पे वाले फंक्शनैलिटी होती है उसके लिए वो एड ऑन क्रेडिट कार्ड लेके आए। आपका चाहे कोई भी कार्ड का वेरिएंट हो, आप एक सौ निन्यानवे प्लस जी एस टी यानी दो सौ पैंतीस रुपये के लगभग अठारह परसेंट की बैंकिंग सर्विसेज की जी एस टी होती है, आप वो कार्ड अवेल कर सकते थे। आपको एड ऑन कार्ड की तरह अपने अकाउंट में मिल जाता था। इवन WOW Credit Card जो उनका F D based credit card है उनके साथ भी वो मिल जाता था, ठीक है। और आप आराम से स्कैन एंड पे यूज़ कर सकते थे, बहुत ही सिंपल प्रोसेस था। लेकिन उसके बाद से जब वो रूपे क्रेडिट कार्ड का ट्रेंड शुरू हुआ तो बहुत लोगों को अब life time free RuPay credit card मिल चुका होगा। अगर नहीं मिला है तो हो सकता है कुछ लोगों ने ऐसे सुपर कार्ड वगैरह, ये जो life time free RuPay credit card है विथ एफडी, वो ले लिया होगा। तो फिर आप दो सौ पैंतीस रुपये क्यों दोगे, क्योंकि उनका तो रिवॉर्ड रेट भी उस कार्ड का इतना अच्छा नहीं है, IDFC का जो रूपे क्रेडिट कार्ड है, कि आप दो सौ पैंतीस रुपये अपने रिकवर कर पाओ सिर्फ छोटे छोटे ट्रांजैक्शंस से, है ना। तो ये दो प्रॉब्लम उसमें दिखती है मुझे, इसलिए मैंने डिसीजन लिया कि उसको क्लोज करवा देते हैं। अब तो उससे बेहतर रिवॉर्ड्स वाले कार्ड जो हैं वो अवेलेबल हैं मेरे पास में, ठीक है। तो आपको ये क्लियर हो गया कि मैंने क्यों डिसीजन लिया और आपको भी किस तरह से डिसीजन लेना चाहिए। क्या आप दो सौ पैंतीस रुपये एक साल के उससे वसूल कर पा रहे हो मिनिमम, क्योंकि वो तो आपका फीस आप दोगे ही, है ना। इसलिए लाइफ टाइम फ्री कार्ड की तरफ जाना चाहिए। अगर आपको वो मिल गया है तो ये कार्ड बंद करवाने का सोचना चाहिए, चाहे फिर वो कोई भी पेड कार्ड हो, उसका थिंकिंग आपको इसी तरह का रखना चाहिए। प्रोसेस जो है IDFC में, अगर आपके पास एक नॉर्मल क्रेडिट कार्ड है या एफडी क्रेडिट कार्ड है, उसका क्लोजर रिक्वेस्ट ऐप में ही करने का ऑप्शन है। ध्यान से सुनना, अगर आपके पास एक नॉर्मल क्रेडिट कार्ड है या WOW Credit Card भी है तो उसका क्लोजर रिक्वेस्ट ऐप में ही ऑप्शन है, लेकिन add on credit card RuPay based उसका क्लोजर रिक्वेस्ट ऐप में करने का ऑप्शन नहीं है, ठीक है। क्लोजर रिक्वेस्ट ऐप में करने का ऑप्शन नहीं है, आपको सिर्फ ब्लॉक करने का ऑप्शन आएगा परमानेंटली और टेम्पररीली। ये भी पॉइंट याद रखना, ये इसकी आगे बात होगी, ठीक है। तो आपको क्या करना है, आपको करना है, आपको कस्टमर सर्विस का यहाँ पे ईमेल और मोबाइल आईडी, आप IDFC का कोई भी वेबसाइट खोलो, मतलब मैंने तो IDFC credit card लिख के गूगल किया था तो ये फर्स्ट पेज है, लेकिन आप कुछ भी लिखोगे तो इनका फर्स्ट पेज लगभग इसी तरह का आता है। और कस्टमर सर्विस में आपको ईमेल और फ़ोन नंबर, जो मैं आपको यहाँ पे शो कर देता हूँ, ये है इनका phone number one eight double zero one zero triple eight, ठीक है। इस पर आपको कॉल करना है और आपको रिक्वेस्ट करनी है। मैं आपको फ़ोटो दिखा देता हूँ मैंने कितने देर बात की। आपको रिक्वेस्ट करनी है कि मेरा एक एड ऑन क्रेडिट कार्ड है, ये उसके लास्ट फोर डिजिट है, वो आपसे कंफर्मेशन के लिए एक दो सवाल पूछेंगे उसके बाद कार्ड क्यों बंद करवाना है वगैरह आप कुछ भी बोल सकते हो। आपको मैं बोल लेना नहीं रखना है कार्ड, या मेरे पास अब दूसरा रुपये क्रेडिट कार्ड आ गया, ये नहीं ज़रूरत है, ठीक है। ये आप क्लियर करोगे। उसके बाद विद इन फाइव और सिक्स मिनट्स, क्योंकि एक मिनट तो वो कनेक्शन होने में भी लगता है, मैं आपको फ़ोटो दिखा देता हूँ। मुझे सिर्फ मुझे सिर्फ छः मिनट बत्तीस सेकेंड का कॉल लगा, सिर्फ छः मिनट बत्तीस सेकेंड, यही नंबर है देखो, दोपहर डेढ़ बजे, और वो कार्ड क्लोजर रिक्वेस्ट जो है वो प्रोसेस कर दी गई। मतलब उन्होंने मुझे बोला, और मैं आपको बता रहा था कि ब्लॉक का ऑप्शन क्यों ध्यान में रखना है, उन्होंने मुझे बोला कि पहले आप जाके ब्लॉक कर दो तब तक के लिए कार्ड, तो आपका फीस नहीं लगेगा, ठीक है। परमानेंटली ब्लॉक पे आप क्लिक कर दो तब तक के लिए, और ये जो कार्ड क्लोजर रिक्वेस्ट है ये विद इन सेवन डेज हम लोग प्रोसेस कर देंगे, स्पेशली अगर आपका सारा ड्यूज़ पहले का क्लियर है तो। इसीलिए आपको ये दो स्टेप्स ध्यान रखने रखने हैं। आपको उनसे बात करते ही अपना सब कुछ कंफर्म करने के बाद आपको ऐप में जाके परमानेंटली ब्लॉक का जो ऑप्शन है, टेम्परली नहीं, परमानेंटली ब्लॉक का जो ऑप्शन है उसको सेलेक्ट करना है। वो ब्लॉक हो जाएगा, ओटीपी आके ब्लॉक हो जाएगा। उसके बाद आपको, सॉरी, उससे पहले ही आपको, सॉरी सॉरी, उससे पहले ही आपको आपके सारे ड्यूज़ क्लियर कर देने हैं। अगर ड्यूज़ क्लियर नहीं होगा तो किसी भी बैंक का क्रेडिट कार्ड क्लोज नहीं होगा, चाहे वो एफडी कार्ड हो या नॉर्मल कार्ड हो। एफडी कार्ड के केस में तो आपकी एफडी से काट लेते हैं पैसे, लेकिन नॉर्मल क्रेडिट कार्ड के केस में वो ऐसा नहीं कर पाएंगे, इसलिए वो आपका क्लोजर रिक्वेस्ट प्रोसेस नहीं करेंगे और आपकी फ़ीस लग जाएगी। इसीलिए आपको सारा ड्यूज़ क्लियर करना है। सेकंड स्टेप मैंने बताया, परमानेंटली ब्लॉक के ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है, परमानेंटली ब्लॉक हो जाएगा। उसके बाद वो विद इन सेवन डेज प्रोसेस कर देंगे, जो कि आप देख सकते हो कि ये विद इन टू डेज प्रोसेस हो गया, विद इन फोर्टी एट आवर्स। डेढ़, कल डेढ़ बजे मैंने बात की परसों, और उसके बाद five twenty eight P M को ये आ गया कि क्लोजर रिक्वेस्ट प्रोसेस हुआ है, और seven fifty seven P M को आ गया कि क्लोजर जो है वो सक्सेसफुली कंप्लीट कर दिया गया है। ठीक है, आपने देखा विद इन टू डेज अगर आप सब प्रोसेस इसी तरह से फॉलो करते हो, आपका कार्ड हंड्रेड परसेंट क्लोज होगा, बिना कोई फीस नहीं कटेगी दो दिन के अंदर। चलो इतना ही रखते हैं, नेक्स्ट अपडेट के साथ फिर मिलेंगे।